नमस्कार अजीत दोस्तों एवं देवियों, Desi Ayurved में स्वागत है। अगर आप देख रहे हैं मेरे चैनल को तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन की घंटी को दबाकर लाइक शेयर कर दे। आज हम आप लोगों के सामने जो वनस्पति लेकर हाजिर हुआ हूँ उसका नाम हिंदी में पेठा, सफ़ेद कोला, संस्कृत में श्वेत कुष्मांड, बंगाली में श्वेत कुम्हरा, गुजराती में कंटालू कोलू, मराठी में भोवाला, फारसी में भूरा कद्दू नामों से जाने जाते हैं। आप किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट में बताइएगा। यह भारतवर्ष में सभी जगह पाया जाता है। इसके बेल स्वयं ही उत्पन्न होती है और बोई भी जाती है। इसके फल कुम्हरे जैसे होते हैं पर अंडाकार, पकने पर यह हरापन लिए सफ़ेदी से युक्त होता है। फल के ऊपर सफ़ेद रंग का पाउडर जैसा जमा रहता है। देख लीजिए यह है, ये देख लीजिए ये गुण आयुर्वेद के अनुसार श्वेत कुष्मांड वीरवर्धक, पुष्टकारक, बस्तिशोधक, बलकारक, स्वादिष्ट, हृदय को हितकारी तथा मूत्रघात, प्रमेह, मूत्रकृच्छ्र, पथरी, तिसा, अरुचि, वायु, पित्त, रुधिर विकार इत्यादि रोगों को नष्ट करने वाला है। कच्चा पेठा अत्यंत शीतल, दोषकारक और पित्त कारक है। पका हुआ पेठा किंचित शीतल, दीपन, हल्का, स्वादिष्ट, बस्तिशोधक, त्रिदोष नाशक और पथ्य है। उपयोग इसकी जड़ के चूर्ण को गर्म जल के साथ देने से भयंकर श्वास और खांसी मिटती है। पेठे के छः माह से फूल पीसकर खिलाने से हैजे में लाभ होता है। इसके बीजों का सवा तोला तेल पिलाकर थोड़ी देर के बाद हल्का जुलाब देने से आंतों के सभी कृमि बाहर निकल आते हैं। इसका स्वारस पिलाने से हर प्रकार के रक्तस्राव में लाभ होता है। पेठे के चार तोला स्वारस में थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा यवक्षार मिलाकर पिलाने से बस्ती और मूत्रेंद्रियों के शूल यानी दर्द, पथरी और मूत्र कृच्छ्र में लाभ होता है। पेठे के अठारहवां भाग रस में एक भाग घी और एक मुलेठी की लुगदी डालकर मंद अग्नि पर पकाना चाहिए। जब सब जलकर घी मात्र शेष बचे उसे छान कर रख लेना चाहिए। इस घी से मिर्गी रोग में बड़ा लाभ होता है। इसका ताज़ा रस शक्कर और केसर के साथ देने से उन्माद, मिर्गी, वायु के दर्द और मधुमेह में लाभ होता है। आज की महत्वपूर्ण जानकारी समाप्त करते हैं। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। नमस्कार, Desi Ayurved.